नमस्ते, Unicommerce O2O में आपका स्वागत है। ये वीडियो आपको एक पिकअप ऑर्डर को प्रोसेस करना सिखाएगा। पिकअप ऑर्डर का मतलब है कि एक कस्टमर स्नैपडील पर ऑर्डर प्लेस करता है और पिकअप का ऑप्शन चूज करता है। कस्टमर को वो पर्टिकुलर स्टोर भी सिलेक्ट करना होगा जहां से वो पिकअप करना चाहता है। जैसे ही वो ऑर्डर Unicommerce में आता है, वो उस स्टोर को असाइन हो जाता है। उस स्टोर के मैनेजर को एसएमएस और ईमेल के जरिए ये इन्फॉर्म किया जाता है कि स्टोर में एक नया ऑर्डर आया है। अगर चैनल कॉन्फ़िगरेशन में ऑटो वेरीफाई ऑर्डर्स को नो सेट किया है तो आगे प्रोसेसिंग के लिए सारे नए ऑर्डर्स को मैन्युअली वेरीफाई करना होगा। लेकिन अगर auto verify orders yes set हैं तो ये ऑर्डर्स डायरेक्टली क्रिएट हो जाएंगे और आप वहीं से प्रोसेसिंग शुरू कर सकते हैं। जैसे ही ऑर्डर प्रोसेसिंग हो जाता है, सिस्टम ऑर्डर आइटम्स के लिए अवेलेबल इन्वेंटरी चेक करता है। अगर ऑर्डर आइटम्स फुलफिलेबल हैं तो उसकी एक शिपमेंट बन जाएगी। अनफुलफिलेबल ऑर्डर्स के लिए सिस्टम में उस प्रोडक्ट की इन्वेंटरी बढ़ानी होगी। ये याद रखें कि अब सारी प्रोसेसिंग शिपमेंट पर ही होगी। जैसे ही सिस्टम में शिपमेंट क्रिएट हो जाएगी, कस्टमर को एक एसएमएस जाएगा जिसमें स्टोर का एड्रेस और छह डिजिट वाला सीक्रेट पिन होगा। शिपमेंट्स को दो तरीकों से प्रोसेस किया जा सकता है, एक एक करके या फिर कई सारी एक साथ। आइए पहले देखते हैं एक शिपमेंट को कैसे प्रोसेस करते हैं। शिपमेंट्स पेज में न्यू टैब पर जाएं और उस शिपमेंट कोड पर क्लिक करें जो आप प्रोसेस करना चाहते हैं। आप उस शिपमेंट की डिटेल्स देखेंगे, उसका स्टेटस क्रिएटेड होगा। अब आपको उसकी इनवॉइस प्रिंट करनी है। उसके लिए प्रिंट इनवॉइस आइकन पर क्लिक करें। नए पॉपअप विंडो में क्रिएट इनवॉइस पर क्लिक करें। अगर आपका पॉपअप विंडो नहीं आ रहा तो हो सकता है आपका पॉपअप ब्लॉक्ड हो। अपने ब्राउज़र में राइट की तरफ एक रेड क्रॉस के साथ आइकन आएगा, उसको क्लिक करके ऑलवेज अलाउ पॉपअप्स वाला ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए। अब प्रिंट पर क्लिक करें। एक नई विंडो खुलेगी जिसमें आपको इनवॉइस दिखेगा। अगर ये इनवॉइस ठीक है तो विंडो को क्लोज कर दीजिए। प्रोडक्ट की कैटेगरी की डेफिनेशन के हिसाब से सारे टैक्सेस कैलकुलेट होते हैं और फिर इनवॉइस निकलती है। आप देखेंगे कि अब शिपमेंट का स्टेटस रेडी टू शिप हो गया है। ये याद रखें कि इनवॉइस करने से पहले या बाद में आप कस्टमर को वेरीफाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको वो छः डिजिट का सीक्रेट पिन डालना होगा जो कस्टमर ही आपको देगा। आप ये स्टेप अभी यहाँ स्किप भी कर सकते हैं और तब कर सकते हैं जब आपको शिपमेंट हैंड ओवर करनी है। वो आप इसी वीडियो में आगे देखेंगे।
शिपमेंट्स की प्रोसेसिंग पर वापस आते हैं और देखते हैं कि बल्क में इन्हें कैसे प्रोसेस करना होगा। वो सारी शिपमेंट्स जिन्हें आप एक साथ प्रोसेस करना चाहते हैं, उन्हें सिलेक्ट कर लीजिए। एक्शन आइकन पर क्लिक कीजिए और प्रिंट इनवॉइसेस को सिलेक्ट कीजिए। सारे टैक्सेस जो आपने प्रोडक्ट कैटेगरी के लिए डिफाइन किए हैं, वो कैलकुलेट होके आ जाएँगे। एक नया विंडो खुलेगा, उसमें प्रोसीड बटन पर क्लिक कीजिए। क्रिएट इनवॉइस पर क्लिक कीजिए और फिर प्रिंट। एक नई विंडो खुलेगी जिसमें आपको इनवॉइस दिखेगा। अगर ये इनवॉइस ठीक है तो विंडो को क्लोज कर दीजिए। अब सारे shipments ready to ship status में शिफ्ट हो गए हैं। ऊपर रेडी टू शिप टैब पर क्लिक कीजिए। जैसे ही कस्टमर अपना शिपमेंट पिक करने आता है, आपको शिपमेंट्स डिटेल पेज खोल के मार्क डिलीवर्ड पर क्लिक करना होगा। ये आप तभी करेंगे जब आप उसे शिपमेंट हैंड ओवर कर दें। कस्टमर द्वारा बताया गया छह डिजिट का सीक्रेट पिन एंटर कीजिए। ये एक मैंडेटरी स्टेप है। अगर आप यहाँ कोड एंटर नहीं करते तो शिपमेंट डिलीवर्ड मार्क नहीं होगी। ये विंडो तभी आएगी अगर आपने पहले कस्टमर वेरीफाई नहीं किया है। अगर कस्टमर के पास सीक्रेट पिन नहीं है तो घबराइए नहीं, क्योंकि सिस्टम में ऑर्डर के साथ कस्टमर की डिटेल सेव्ड रहती हैं। जैसे ही आप रीसेंड पीओडी को दबाएँगे, सिस्टम अपने आप वो सीक्रेट पिन कस्टमर के फ़ोन नंबर पे भेज देगा। वो अब पिन देकर ऑर्डर का पिकअप कंप्लीट कर सकता है। पिकअप शिपमेंट का एक पूरा लाइफ साइकिल यहाँ ख़त्म होता है। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।